कहानी की शुरुआत में ही हम कुछ कॉलेज स्टूडेंट्स को देखते हैं, जो कि एक पहाड़ी इलाके में आए थे और वहीं पर ही वो लोग एक लड़के की बॉडी डिस्कवर करते हैं और ये देखकर वो लोग पुलिस को इन्फॉर्म करते हैं। फिर इन्वेस्टिगेशन के दौरान ये पता चलता है कि इस लड़की का नाम है पूजा चौधरी और वो रिटायर्ड जस्टिस चौधरी के बेटी है। इसके बाद पूजा के फ्यूनरल में हम उसके घर वालों को देखते हैं और पूजा के घर वाले काफ़ी टूट चुके थे। फिर पूजा के पिता जस्टिस चौधरी रवि नाम के एक आदमी से बात करते हैं और रवि की वाइफ कविता और पूजा दोनों बेस्ट फ्रेंड्स थे और जिस दिन पूजा की बॉडी मिली थी उसके पिछली रात पूजा रवि के घर ही गई थी, लेकिन उसके घर जाने के बाद पूजा को पता चलता है कि कविता कुछ काम के लिए पुणे गई हुई है और उस दिन बहुत रात हो गई थी, इसीलिए पूजा रवि के घर में ही रुक जाती है। अगले दिन सुबह रवि को कुछ ज़रूरी काम के लिए जल्द घर से निकल जाना पड़ता है और इसके बाद रवि को कुछ काम के लिए फिर से घर वापस आना पड़ता है और वो घर में आकर देखता है कि उसकी वाइफ कविता सीढ़ियों से नीचे गिर रही है और फिर रवि और उसके घर के जो सर्वेंट थे दादू, वो दोनों कविता को फौरन हॉस्पिटल लेकर जाते हैं और उन लोगों को पूजा के बारे में कुछ ख्याल ही नहीं रहता। और फिलहाल रवि की वाइफ कविता कोमा में थी और पूजा की बॉडी एग्जामिन करके ये पता चला है कि पूजा के सर में एक बहुत बड़ा घाव था और उसके सर के घाव के अंदर कॉपर पाया गया था, जिससे कि ये साबित होता है कि उसका मर्डर किसी कॉपर के बने हुए चीज से हुई थी और ये कोई रेप केस भी नहीं था। इसके बाद जस्टिस चौधरी अपनी बेटी की मर्डर केस को सॉल्व करने के लिए एक बेस्ट टीम तैयार करने की डिमांड करते हैं और उन्हीं के कहने पर एसीपी अविनाश वर्मा को इस केस को इन्वेस्टिगेट करने के लिए बुलाया जाता है, क्योंकि अविनाश वर्मा फिलहाल नारकोटिक्स डिवीजन में काम कर रहे थे और एसीपी अविनाश वर्मा जस्टिस चौधरी के करीबी थे। इसके बाद अविनाश वर्मा को एक टीम दी जाती है और अविनाश वर्मा के टीम मेंबर्स का नाम था राज, अमित और संजना। फिर अविनाश अपनी टीम के साथ इस केस को इन्वेस्टिगेट करना शुरू करते हैं और सारी चीजों को अच्छे से देखने के बाद अविनाश ये कहते हैं कि जहाँ पर पूजा की बॉडी मिली थी उस जगह के आसपास कोई खून नहीं है, इसका मतलब पूजा को कहीं और पर ही मारा गया और फिर उसकी बॉडी यहाँ पर लाई गई। और अविनाश ये भी कहते हैं कि ये कोई रेप केस नहीं है, इसका मतलब कि किसी पर्सनल रीजन की वजह से ही पूजा को मार डाला गया है। इसके बाद एसीपी अविनाश वर्मा जस्टिस चौधरी, उनकी फैमिली और पूजा के जान पहचान वाले सभी से ही पूछताछ शुरू करते हैं। फिर जब अविनाश रवि से पूछताछ करने के लिए जाते हैं तो रवि के साथ उनकी बातचीत कुछ अच्छे नोट पर नहीं होती और रवि की वाइफ कविता इस वक्त कोमा में थी और अविनाश बिना बताए ही कविता से मिलने के लिए चले जाते हैं, जिस बात से रवि उन पर गुस्सा हो जाते हैं। और रवि एक एमएलए है और सामने ही इलेक्शन होने वाला था और इस बात का उन पर काफी प्रेशर भी था। और रवि से पूछताछ करने के दौरान रवि और अविनाश के बीच फिर से झगड़ा हो जाता है और रवि अपने पावर्स का इस्तेमाल करके अविनाश को इस केस से हटाने की कोशिश भी करते हैं।
फिर अविनाश एक दिन रवि के घर जाते हैं और वहाँ पर छानबीन करते हैं और फिर अविनाश रवि के सर्वेंट दादू से भी पूछताछ करते हैं और दादू से अविनाश को ये पता चलता है कि रवि के घर में उनके अलावा भी एक और औरत काम करती है और उस औरत से फिर अविनाश जाकर पूछताछ करते हैं और कहते हैं कि वो औरत जब मार्केट से सामान लेकर घर लौट रही थी तभी एक आदमी अविनाश के घर से निकलता है और उसके पीठ में एक बहुत बड़ा बैग था जिसमें कुछ सामान था। और फिर वो औरत जब रवि से इसके बारे में पूछती है तो रवि कहता है कि वो उसी का आदमी है और उसी के काम के लिए घर के अंदर गया था। इसके बाद अविनाश ऋषभ और किया नाम के एक कपल से भी पूछताछ करते हैं। दरअसल ऋषभ जस्टिस चौधरी के एक फ्रेंड का बेटा था और वो लोग कुछ दिनों से उन्हीं के घर में रह रहे थे। और इसके बाद ऋषभ को ये कहा जाता है कि वो किया के सारे फ्रेंड्स का कांटेक्ट नंबर उन्हें दे दे और ऋषभ ऐसा ही करता है। इसके बाद अविनाश और उनकी टीम जब सबके कॉल लिस्ट चेक करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि पूजा की मौत के दिन रवि के घर में एक पीसीओ से कॉल आया था और रवि ने उस दिन सनी नाम के एक आदमी से फोन पर बात की थी और सनी के बारे में जब छानबीन की जाती है तो पता चलता है कि सनी एक बार में जॉब करता है। और इसके बाद पूजा के बैंक लॉकर को देखने के बाद उन्हें वहाँ से तीन पेन ड्राइव्स मिलते हैं और उन तीन पेन ड्राइव्स को सर्च करके उनमें से एक में उन्हें कुछ फोटोज मिलती है। इसके बाद रवि इस केस के साथ जुड़े हुए सभी लोगों को एक जगह पर बुलाते हैं। इसके बाद सबसे पहले अविनाश ऋषभ से बात करते हैं और वो पूछते हैं कि जिस दिन पूजा की मौत हुई थी उस दिन सुबह वो रवि के घर क्या करने गया था। पहले तो ऋषभ ये मानने के लिए तैयार ही नहीं था कि वो रवि के घर गया, लेकिन इसके बाद जब अविनाश इस बात का सबूत देते हैं तो ऋषभ मानने के लिए तैयार होता है और वो सबके सामने ये एक्सेप्ट करता है कि दरअसल पूजा और उसका अफेयर चल रहा था, लेकिन ऋषभ पहले से ही किया के साथ रिलेशनशिप में था और पूजा चाहती थी कि ऋषभ किया को छोड़कर उसके साथ सीरियस हो जाए और इसी बात को लेकर उन दोनों में बहस हो जाती है। इसके बाद मौका देखकर ऋषभ पूजा से मिलने के लिए उस घर में आया था, लेकिन वो जब घर में आता है तो देखता है कि पूजा की तभी मौत हो चुकी थी और वो वहाँ से निकल जाता है। इसके बाद अविनाश रवि से पूछता है कि उसने पहले से झूठ क्यों कहा और रवि से ये पूछा जाता है कि बार में काम करने वाले सनी नाम के एक आदमी के साथ उसका क्या काम था और आखिरकार रवि को भी सच कहना ही पड़ता है। और रवि कहता है कि उस दिन जल्दबाजी में घर से निकलने के लिए वो अपनी एक पेन ड्राइव भूल गया था और उसे ही लेने के लिए वो जब वापस आता है और वो देखता है कि घर में पूजा की डेड बॉडी पड़ी थी और ये देखकर रवि बहुत ही ज्यादा डर जाता है। सामने ही इलेक्शन थी और रवि को कोई भी प्रॉब्लम नहीं चाहिए थी, इसीलिए वो अपने असिस्टेंट को कॉल करता है और उसी के थ्रू उसकी सनी के साथ बात होती है। और फिर सनी को रवि के घर भेजा जाता है और फिर रवि सनी को अपने घर बुलाता है और पूजा की बॉडी को उसके घर से कहीं दूर लेकर जाने के लिए कहता है और घर में जितने भी सारे एविडेंस थे उसे मिटाने के लिए भी कहता है। और जब रवि फोन पर बात कर रहा था तभी उसकी वाइफ कविता घर आ जाती है और वो पूजा की डेड बॉडी देखकर और रवि को ऐसे बात करते हुए सुनकर गलत समझ लेती है और जल्दबाजी में सीढ़ियों से नीचे उतरते वक्त उसका पैर फिसल जाता है और वो गिर जाती है। इसके बाद रवि और दादू मिलकर कविता को हॉस्पिटल लेकर जाते हैं। दूसरी तरफ दादू कहता है कि सुबह रवि के घर से चले जाने के बाद पूजा अपनी एक बैग दादू को देती है उसे ठीक करवा कर लाने के लिए, और जब वो घर लौटते हैं तो तब वो कविता को सीढ़ियों से नीचे गिरते हुए देखते हैं और इसके बाद वो और रवि कविता को हॉस्पिटल लेकर जाते हैं। लेकिन इस बात से ये साबित नहीं होता कि रवि और ऋषभ के बीच किसी एक ने पूजा को मारा था, लेकिन एविडेंस टेम्परिंग करने के लिए उन दोनों को ही अरेस्ट कर लिया जाता है। इसके बाद एक दिन ऋषभ की गर्लफ्रेंड किया पुलिस स्टेशन आती है और फिर अविनाश किया को पूजा की मौत के बारे में बताते हैं और फिर आखिरकार किया को पूजा के मर्डर के इल्जाम में अरेस्ट कर लिया जाता है। दरअसल अविनाश जिस दिन रवि के घर में छानबीन करने के लिए गए थे उस दिन उन्होंने एक ब्रेसलेट का टुकड़ा रवि के घर में देखा था और किया जब पुलिस स्टेशन आती है तो किया के हाथों में वही ब्रेसलेट था और उसके ब्रेसलेट में एक टुकड़ा मिसिंग था। और फिर अविनाश कहते हैं कि दरअसल किया को ऋषभ और पूजा के अफेयर के बारे में पता चल गया था और फिर किया कुछ काम के लिए कुछ दिनों से यहाँ से बाहर गई थी और वो जब वापस लौटती है तो उसे पता चलता है कि पूजा इस वक्त रवि के घर में होगी और इसीलिए उसने रवि के घर के पास के ही एक पीसीओ से रवि के घर कॉल किया था और उसने ये पूछा था कि पूजा वहाँ पर है या नहीं और पूजा ने ही फोन उठाया था। और इसके बाद किया को ये पता चल गया था कि पूजा वहीं पर ही है और वो फौरन रवि के घर आती है और रवि के घर का मेन डोर का लॉक टूटा हुआ था, इसीलिए मेन डोर उस दिन खुला ही था। इसके बाद किया घर के अंदर आ जाती है और पूजा और उसके बीच बहस होती है। पूजा किया को कहती है कि उसे जो भी बात करनी है वो ऋषभ से जाकर करे और इसी बात पर किया काफी गुस्सा हो जाती है और वो पास के ही एक हेवी फ्लावर वास से पूजा के सर पर वार करती है और इसके बाद किया खुद भी काफी डर जाती है और वो वहाँ से भाग जाती है। और फिर उस घर में ऋषभ आता है और ऋषभ भी वहाँ से भाग जाता है। फिर रवि आकर पूजा की बॉडी देखकर उसकी बॉडी को घर से बाहर ले जाने का इंतजाम करता है और जब सनी पूजा की बॉडी को घर से बाहर लेकर जा रहा था तभी रवि के घर की मेड उसे देख लेती है और एक हफ्ते के अंदर एसीपी अविनाश वर्मा और उनकी टीम जस्टिस चौधरी की बेटी पूजा चौधरी की मर्डर के केस को सॉल्व कर लेते हैं और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर ही खत्म हो जाती है।